चलिस हायक सिक्षक भरती की आगे को जो प्रक्रिया है वो किस तरह से बढ़ने वाली है और क्या कि आगे चीजे संभा होने वाला है उन पर चर्चक कर लते हैं सबसे पहली बात तो यह कि लोक्षिक्षन संचनाला ने एक नोटिस निकाला है वेरिफिकेशन को लेकर जैसा कि अब सबको पता है कि 23 से क्या हुआ था स्टार्ट काउंसलिंग स्टार्ट हुआ था बीएड वालों को बाहर रख कर देखिए यहां पर एक बात तो इस पस्ट है कई लोगों में यह कंफीजन की स्थी थी है कि देखिए पहले बीना बीएड के लगभग 7000 और 9000 मेल में 7000 तक और फीमेल में 9000 तक कट अब गया हुआ था कि अभी तक के एक अनुफात 1 में बुलाया गीया था सभी को और सब को में स्कूल अलोट करने के बाद वेरिफिकेशन का प्रोसेस कराया गया था मतलब वेरिफिकेशन से पहले सब गया था तो यह वाली चीजें अभी इस साहैक तीन गुना लोग हो गए अब देखना ये होगा कि क्या इन एक अनुपात तीन मतलब तीन गुना लोगों को इसकूल अलर्ट करते हैं विभाग तो इस पर और विस्तरिस चर्जा करेंगे उससे पहले ये आज के नोटीस को देख लेते हैं कि क्या कुछ चीजे इसमें दिया जिला दिकारी है उनके नाम पर निकाला गया है इस चीज को लेकर सहायक सिक्षक के प्रथम चरनक के दस्तावे सक्त्यापन को लेकर बोला क्या जाय है बई से कौंसलिंग स्टार्ट था जो साथ तक चलेगा और कौंसलिंग खतम होने के जस्ट बादना आठ सितंबर से तेर सितंबर तक वेरिफिकेशन प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है मतलब लगभक 6 दिन वेरिफिकेशन चलेगी 8,9,10,11,13 ठीक है इन 6 दिनों में सभी जितने भी सलेक्टेर है उन लोग का वेरिफिकेशन कराया जाना है अब देखिए तीन गुना लोगों को वेरिफिकेशन हो यहां पर एक चीज़ार कर देना चाहूंगा मैं वेरिफिकेशन का प्रोसेस है उसका जो जगह है वो लगभग उसी जगह को निर्धारित किया गया है जहां शिक्षकों का वेरिफिकेशन हुआ था आप देखेंगे जैस तम चौक रायपूर में शिक्षक जो पदवाले है उनलों का वेरिफिकेशन हुआ था ठीक है मल्ती लेवल पारकिंग त्री ती तल जैस तम चोक रायपूर यहीं पर आप लोगों का भी वेरिफिकेशन होगा तो फिलहाल आप यह डेट याद रखिए 8 सितंबर से 13 सितंबर अच्छा अब यहां पर अलग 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 को बुलाया जाएगा वेरिफिकेशन जिनका भी होगा पहले दिन से 8 तरीक से 8 तरीक से 11 बजे से वेरिफिकेशन चालो होगा लेकिन बाकी दिन में 10 बजे से ऐसा क्यों क्यूंकि शुरू दिन में थोड़ा सा व्यवस्था करने में टाइम लग जाता है चीजों को मैनेज क करने में इस कारण से तो जिनका भी वेरिफिकेशन होगा जिस डेट में एक दो दिन पहले आपको क्या आएगा आपके प्रोफाइल में अब्डेशन आएगा और या तो मोबाइल में मैसेज आएगा कि इस दिन इस जगह में आपका इतने बजे वेरिफिकेशन का प्रोसेस होना है तो वहाँ उपस्तित हुई है तो यह basically main चीजें हो गई कि भई verification आठ से start होना है तेरा तक चलेगा और इस बीच में सभी उन अभियर्थियों का verification होना है जिनका counseling अभी हो रहा है चलिए अब बात करते हैं कि school का allotment का क्या विवस्तर रहेगा और किस तरह से आगे चीजें संभाव हो पाएगी देखिए जहां तक बात करें एक अनुबात तीन मतलब तीन गुना लोगों को school allot करनेगा तो यह थोड़ा सा विवहारिक रूप से मुश्किल लग रहा है क्योंकि जितने post नहीं है उतने ज्यादा school में पदिस्था आपना देना या school allot करना थोड़ा सा विवहारिक नजर आता है ठीक है क्योंकि counseling की प्रक्रिया हो जाए रहेगा तो verification से पहले तीन गुना लोगों को school allot करना थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है देखना होगा कोई विभाग क्या करते हैं चीजे है वो नियमता है या बहुत ही अच्छे से सुचारूर्प से तभी संभ़ हो पाएगा अगर ये किया जाए कि सबसे पहले counseling की process तो करा लिया जा रहा है कोई दिक्कत नहीं इसमें जितने भी लोग है उन सब को verification के लिए बुलाया जाए और उसमें जितने लोग पात्र होते हैं और जितने पोस्ट है उतने लोगों को school alert किया जाए और जो अब पात्र है उन लोग को school alert करने की कोई अशक्ता वैसे भी शुरू से नहीं है ठीक है तो ये अगर प्रक्रिया अपनाते हैं सबसे पहले verification करा लिजिए verification की बाद जितने लोग पात्र होते उसमें married बनाई एक है और बाकी लोगों को waiting list में रखेंगे सिंपल सी बात है इन गुना लोग हो रहे है 9000 रैंक तक तो जो बाकी लोग है उन लोग को क्या करिया जाएगा waiting में रखा जाएगा इ अगर नियुक्ति भी देते हैं तो एक clause एट करके देना पड़ेगा clause मतलब एक line लिखना पड़ेगा कि जिनकी भी नियुक्ति हो रही है वो supreme court के फैसले के अधीन रहेगा अगर B8 या D8 वालों के नियुक्ति होती है ठीक है और बाद में court ये बोल दाता है कि B8 वालों को इसमें शामिल नहीं करना है तो फिर जो जो जॉइन कर चुके होंगे B8 वालों को भी वापस लेना पड़ेगा विभाग को ठीक है तो इना चीजे थोड़ा सा complicated है अगर high court के नियुक्ति देते हैं तो विभाग को भी सारी चीजे जल्दी से करना है तो देखते हैं क्या करत हैं देखिए अगर high court के फैसले से पहले एगर जोइनिंग देते हैं तो समस्या B8 वालों को ही होने वाला होगा D8 वालों को नहीं कैसे थोड़ा से सपस्ट करता हूं एक बार देख लीजे जैसे सपोज B8 वालों को जोईन दे देते हैं सपोज high court ये बोलता है कि B8 वालों क के लिए जो एक क्लॉस मेंशन रहेगा कि high court के फैसले के अधीन होगा उनकी जोइनिंग निरस्त कर दिया जाएगा ठीक है विभाग के द्वारा क्योंकि इस पेसली सुप्रीम कोर्ट नहीं बोला है लेकिन D8 वालों को यहां पर कोई दिक्कत इसलिए नहीं होगा क्योंकि D नियम से सलेक्ट होना है जिसको हां अब B8 वालों के साथ जो नियमता जो रैंक में आएंगे जो टॉप रैंकर होंगे जिनका ज्यादा नंबर होगा उनहीं लोगों को D8 वालों का सलेक्शन होगा अगर B8 वालों को शामिल करकर जोइनिंग दिया जाता है और बाद में B8 को सपोस नहीं रखना है ऐसा आउडर आ जाता है हाई कोट का तो उस केस में ठीक है क्योंकि बाद में जो जितने भी रैंक है उन लोग वेटिंग में रहेंगे तो उन लोगों को फिर जोइनिंग निरस्त करने वाली कोई बात ही नहीं है तो चीजें इस तरह से नजर आती ह क्या है ट्रही तो इस तरह से सारी चीजें संभा होते नजर आरी हैं बाकी अगे देखते हैं किस क्या हो पाता है और जो के बाधी जो भी चीजें है अपने दोस्तों के साब वीडियो जरूर शेयर कर लिजे